दो दोस्त आपस में बातें कर रहे थे। पहला दोस्त बोला, यार, शराब से ज़्यादा नुकसान तो पानी ने पहुँचाया है। दूसरा बोला, नहीं भाई, आप गलत कह रहे हैं। पानी हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। पहला बोला, क्यों भाई साहब, क्या पिछले साल बाढ़ से हज़ारों लोग नहीं मरे थे? गुप्ता जी ने रास्ते में बैठा भिखारी से कहा, भीख मांगते हुए तुम्हें शर्म आनी चाहिए। मेरे साथ चलो, मेरे घर काम करना, मैं तुम्हें एक दिन के तीन सौ रुपये दूँगा। भिखारी ने कहा अच्छा ठीक है, तुम मेरे साथ बैठ जाओ, मैं तुम्हें एक दिन के पाँच सौ रुपये दूँगा। नाली के दो कीड़े खाते समय आपस में बातें कर रहे थे। एक कीड़ा बोला, यह सामने वाला होटल कितना साफ है, हर चीज़ शीशे की तरह चमकती है। दूसरा कीड़ा बोला, मेहरबानी करो यार, कम से कम खाना खाते समय तो ऐसी घिनौनी बातें मत किया करो। मालिक ने नौकर से कहा, मच्छर मार दो, बहुत हो गए हैं। नौकर आलस में पड़ा रहा। थोड़ी देर बाद फिर मच्छर गुनगुना रहे थे। मालिक ने फिर नौकर से कहा, मच्छर मारे नहीं क्या? नौकर ने मालिक से कहा, मालिक, मच्छर तो कब के मार दिए, ये तो उनकी विधवाओं की रोने की आवाज़ें हैं। डॉक्टर की बीबी का ऑपरेशन था। डॉक्टर ने स्वयं ही ऑपरेशन करने का फैसला किया। उसने दो लेडी डॉक्टरों को सहयोग के लिए बुला लिया। डॉक्टर ने बेहोशी की दवा दी, लेकिन बीबी बेहोश नहीं हुई। फिर उसने बेहोशी का इंजेक्शन लगाया, फिर भी उसकी बीबी को कोई असर नहीं हुआ। तब डॉक्टर ने तेज क्लोरोफॉर्म सुंघाने का फैसला किया। तो डॉक्टर की बीवी बोली, तुम कुछ भी कर लो, जब तक तुम्हारे साथ ये दोनों रहेंगी, मैं बेहोश नहीं होने वाली।